आयोध्या में बन रहा भगवान श्री राम का भव्वे मंदिर अद्भुत और अलौकिक रूप ले रहा है मंदिर का निर्मार का रित लगातार जारी है इसके साथ ही राम भक्त बड़ी संख्या में आयोध्या पहुच रहे हैं और इस एतिहासिक पल के गवाह बन रहे हैं श्री राम मंदिर की छत का 40-30 और राम मंदिर के भूतल का 85-30 काम पूरा हो चुका है इसी साल अक्टूबर तक भूतल का निर्मार कारे पूरा करने का लक्ष है श्री राम मंदिर की छत पर पत्थर बिछाने का काम और तेज हो गया है मंदिर का निर्मार कारे राम मंदिर निर्मार समीती की देखरेक में किया जा रहा है मंदिर निर्मार की तस्वीरे समय समय पर सामने आ रही है ताजा तस्वीरों और वीडियो में आप देख सकते हैं कि श्री राम मंदिर में चल रहा काम कहां तक पहुँच गया है ये वीडियो श्री राम जन्म भूमी तीरत छेत्रे ट्रस्ट के महासचिप चंपतराय ने जारी की है गर्ब ग्रह की दिवार को शांदार नकाशी कर तयार किया जा रहा है कुछ दिन पहले ही मंदिर की छत की तस्वीरे भी जारी की गई थी जो की शोशल मेडिया पर वायरल हो गई दिवार की तस्वीर और वीडियो ट्वीट कर महासचिप चंपतराय ने बताया कि मंदिर अद्भुत अलोकिक और भव्य रूप ले रहा है मंदिर के भुतल का काम अब अंतिम दौर में पहुँच चुका है मंदिर की दिवारे खड़ी होने के बाद पत्थर बिछाने का काम तेजी से चंग रहा है मंदिर के परिक्रमापत पर पत्थर बिछाने का काम पूरा होने के बाद अब गुडी मंडप और कोली मंडप के उपर पत्थर बिछाय जा रहे है पूरे मंदिर पर पत्थर बिचाने के बाद इन पत्थरों को आपस में जोड़ने का काम शुरू होगा राम मंदिर के ट्रस्टी डॉक्टर अनिल मेश्र ने बताया कि मंदिर निर्माड कारे का काम तैसे में पर पूरा हो जाएगा तो कैसी लगी आपको शीराम जन्म भूमी की ये वीडियो हमें कमेंट करके जलू बताएं